टुप टुप टीवी अभी अभी ICU से उनके पती अजे की आखरी सास लेने की खबर आई थी शादी के 22 वर्ष ही बीते थे कहां तो अजे शादी की 25 वी साल गिरा मनाने के सपने संजो रहे थे और अचानक ये संकट की घड़ी आ गई अजे जया की सहमती से ही तो सब कुछ करते थे अभी तो समय आया था बेटे के भविश्य सवारने का बेटा मात्र 18 साल का था इंजीनरिंग की पढ़ाई कर रहा था अभी दो साल बाकी थे पढ़ाई पूरी होने में शादी प्या निप्टा कर दोनों चैन से जीवन की सांदे बेला का आनन्द उठाते परन्तु अचानक अजे की बिमारी ने सारे सपने चगना चूर कर दिये अजे को अभी रिटायर होने में काफी समय था छुटियों में तीनों कहीं न कहीं घूमने निकल जाते अजे कॉलेज में प्रोफेसर थे जया उस जमाने में M.A.B.A. कर चुकी थी लेकिन अजे नहीं चाते थे कि उनकी पत्नी नौकरी करे जया ने घर ग्रहस्ती ही संभाल ली थी हॉस्पिटल के कॉरिडोर में उनकी सिस्कियां अच्चानक थम गई जब नर्स ने अजे के पार्थिव शरीर को I.C.U. से लाने के लिए सारी formalities पूरी करने की सूचना दी जया अपने शरीर को लगबग घसीटी हुई मोहित के साथ वहां पहुँच गई अजे के निर्जीव शरीर को देखकर आखों से आसुओं का सैल आब उमड़ पड़ा दबी हुई सिस्कियां रूदन में बदल गई किसी तरह से उनको वहां से हटाया गया रास्ते में घर की ओर आते वक्त मोहित को यही लग रहा था कि मम्मी को किसी निर्जन स्थान पर छोड़ दू जहां वो भी जी बरके चीख चीख कर रोकर अपना सारा दुख निकाल सकती पर ये संभव नहीं था ये सोच कर ही मोहित ने मा का हाथ जोर से पकड़ लिया दबी हुई सिस्किया अब तीवरित तर होती जा रही थी किसी तरह जया को मोहित और उनके भाई बहनों ने समझाया बुझाया परन्तु कब किसी के समझाने से कोई समझा है अपने ही तरकों से समझ पाता है जया को लगा था अब जीवन का कोई माइना नहीं रह गया है लेकिन धीरे धीरे उन्हें मोहित के लिए अपने आपको सामान ये रखना पड़ा घंटों चुपके चुपके आसु बहाती रहती जया मोहित से बार पार शादी करने को कहती पर ना जाने क्यों वैं टाल मटोल करता रहता अगले दिन मोहित ने ओफिस जाने से पहले जया को बताया ममी शाम को मेरी एक फ्रेंड आएगी कुछ अच्छा बना दीजिएगा जया खुश हो गई दुपेहर से ही खाने के तयारी में जुट गई शाम के साथ बजे बेल बचते ही खोलने को दोड़ी मोहित की फ्रेंड रितू आते ही उनके पैरों के तरफ आशिरवात के लिए जुग गई मोहित ने बताया कि रितू उसके साथ ही काम करती है जया ने उसे कले लगा लिया वे पूरे घर में चहकती फिर रही थी सारे समय जया के साथ ही रही बहुत दिनों बाद जया को लगा कि रितू के आने से जैसे खुश्बु का एक जोका सा आया और उनके मन को सरा बोर करके रख दिया बड़े प्यार से रितू ने एक-एक खाने की तαरीफ की 9.9.9 बजे मोहित उसको चोड़ने गया मोहित के वापस आने पर जया ने मोहित से पूछा रितू तो बहुत अच्छी लड़की है इसी से शादी कर लो ना मोहित ने मा की तरफ शरारत से मुस्कुराते हुए देखा और बोला अगर आपको पसंद है तो यही ठीक है जया खुश हो गई कुछ ही महीनों के बाद दोनों की शादी हो गई शुरू के कुछ दिन तो बड़ी खुशी-खुशी बीते परंतु दो साल बाद कुछ दिनों से जया को लग रहा था कि किसी बात पर इन दोनों का जगड़ा चल रहा है एक दिन जब वे किचन में थी तब ही उनकी बात चीत के कुछ अंच उनके कानों में पिघलते शीशे की तरह पड़े रितु मोहित से कह रही थी तुम कंपनी से मिलने वाली घर क्यों नहीं चलते मुझे यहां घुटन होती है तुम्हारी मम्मी हर वक्त मेरे पीछे पीछे लगी रहती है तुम्हारे दिश्टेदारों का रोज रोज आना जाना लगा रहता है हमारी अपनी तो कोई प्राइविसी नहीं है इस घर में मुझे यहां नहीं रहना है जया को अपने उपर ही गलानी हो आई सोचने लगी मैं तो उसका ख्याल रखना चाहती थी पर ये क्या हो गया दूसरे दिन वे तबियत खराब होने का बहाना करके बिस्तर में ही पड़ी रही नाश्ते के समय मोहित तयार होकर मम्मी मम्मी करता हुआ जब कमरे से निकल कर आया तो देखा कि नाश्ते की टेबल खाली थी मम्मी सो रही है भागा हुआ मम्मी के पास गया मम्मी आज नाश्ता नहीं बनाया क्या जया उठी और बोली नहीं आज कुछ तब यह ठीक नहीं लग रही है मोहित परिशान होते हुए बोला दवा खाई जया ने कहा नहीं अजे तुरन बिस्किट और क्रोसिन ले आया जया की इच्छा नहीं थी फिर भी वो उठी दवा खाली मोहित बोला ममी आप आराम करिये हम ओफिस में ही कुछ खालेंगे शाम को डॉक्टर को दिखा देंगे शाम को जब मोहित आया तब उसने डॉक्टर के पास जाने के लिए कहा जया ने कहा नहीं अब मैं ठीक हूँ एक हफ़ते तक सब कुछ सामान नहीं था पर रितु अनमनी सी ही दिखती लगता था उनका जगड़ा अभी भी खत्म नहीं हुआ है एक दिन फिर रितु को कहते हुए सुना तुम्हें यहां रहना है तो खुशी-खुशी रहो मैं नहीं रह सकती एक दिन मोहित के आफिस के आने के बाद जया ने कहा मोहित तुम्हारी कंपनी वाले जो फ्लैट देने वाले थे उसका क्या हुआ मोहित ने अचकचा कर मा की तरफ देखा और पूछा क्या तुम चाहती हो कि अम उस फ्लैट में शिफ्ट हो जाए तब जया ने निर्नायक स्वन में कहा हाँ बजाए इसके कि रितु ही ये घर छोड़ कर चली जाए तुम दोनों अपने घर में शिफ्ट हो जाओ मोहित ने कहा मा मैं आपको अकेला नहीं छोड़ सकता जया ने कहा नहीं मोहित मैं अकेली कहा हूँ रिष्टेदारों का आना जाना लगा ही रहता है तुम्हारे जब जी में आए चले आना मैं अकेली रह लोंगी मोहित की आँखों में आसु आ गए जया ने समझाया बेटा जब तक तुम्हारी शादी नहीं हुई थी तब की बात और थी मैं नहीं चाहती कि मेरी वज़ा से तुम दोनों के बीच में कलाय हो मोहित और रितु अपने नई फ्लैट में शिफ्टिंग की तयारी में लग गए नई घर में आकर रितु बहुत खुश थी लेकिन मोहित हर शनिवार को मा के पास आ जाता और सीधे सोमवार को आफिस जाता इस फ्लैट में आए छे महीने बीद गए थे रितु को लगने लगा उसने यहां आकर बहुत बड़ी गलती कर दी मा ने उसे पिछले दो सालों में सारी जिम्मेदारियों से मुक्त रखा था क्या खाना है बस यही बताना होता था वे तो बेफिक्र होकर आफिस जाती और घर आकर अपनी थकान उतारती यह घर अपना था पर उसके पास समय नहीं था वे काम ही समेटती रह जाती एक दिन रितु ने उसके शनिवार को मा के पास जाकर रहने की बात को लेकर नाराजगी जाहिर करी तब मोहित ने कहा रितु तुम्हारे कहने से मैं शिफ्ट हो गया पर मैं अपनी मा को अकेले नहीं छोड़ सकता पापा के जाने के बाद मैंने मा को तिल-तिल कर मरते देखा है तुम खुश रहो इसलिए मा ने भी हमें आने की अजाज़त दे दी अब मुझसे मेरी ये खुशी मत शीनो रितु की पलके शर्म से जुग गई वे सोच रही थी कि उस घर में तो मोहित कम से कम साथ था यहां आकर तो वो पास रहते हुए भी मुझसे दूर चला गया दूसरे दिन सुभा बिना मोहित को बताए रितु जया के पास पहुँच गई और जया से लिपट कर रोते हुए माफी मागने लगी रितु वोली मा मैं दूसरों के बहकावे में आ गई थी मुझे माफ कर दीजिये आगे से मैं आपकी बेटी बन कर रहूंगी मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है दूर रहकर मुझे परिवार का महत्व समझ आ गया है मुझे एसास हो गया है कि मा बेटे का रिष्टा अटूठ होता है घर में बड़ों का रहना कितना जरूरी है मैं अकेली नहीं संभाल सकती मोहित बहुत बदल गया है हमें इस घर में आने की इजासत दे दीजिये जया ने उसकी गालों पर बहते आयांसूं को पोच कर प्यार से उसे गले लगा लिया और बोली रितू ये घर पहले भी तुम्हारा था और आज भी तुम्हारा है तुम लोगों को इजासत की कोई जरूरत नहीं है दूसरे दिन ही रितू मोहित के साथ अपनी घर में आ गई जैसे लगा जया की खोई हुई खुशिया फिर से लोट आई